Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको ये हैवी बेस बनाना सिखाऊँगी और इसे मैंने बहुत आसान तरीके से समझाया है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें, बीच में स्किप ना करें। आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी और इस इस बेस को हम कैसे हैवी बनाएँगे सारा कुछ मैं आगे वीडियो में आपको बताऊँगी, तो इसलिए आप वीडियो पूरा देखें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब देर ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बेस बनाने के लिए सबसे पहले देखिए हम डायामीटर कट करेंगे। तो ये हम चार नंबर का बेस बना रहे हैं, तो उसके लिए हमने आठ इंच का डायामीटर कट किया है। ये चार नंबर गोपाल जी के लिए है और आपको किसी भी साइज में इसको बनाना है तो आप डायामीटर कट कर लें। डायामीटर कट करना मैंने बताया हुआ है, सेपरेट वीडियो है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो आप वहां पर जाकर इस तरह से डायामीटर कट कर लें। ये देखिए इस तरह से ये पाँच नंबर कान्हा जी का डायामीटर है। ये देखिए यहाँ पर ये दस इंच का है और ये तीन नंबर कान्हा जी का डायामीटर है और यहाँ पर देखिए ये सात इंच है। तो इस तरह से आप किसी भी साइज में इसको बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आप डायामीटर को कट करने के बाद शाइनिंग वाली साइड पर मैंने यहाँ पर इस पर कपड़ा पेस्ट कर लिया और एक दूसरा कपड़ा हमने थोड़ा सा इससे बड़ा कट किया है और इसको अब देखिए हम यहाँ पर ऐसे रखेंगे और ऐसे रखने के बाद इसके चारों तरफ सिलाई करेंगे। तो एक सिलाई हम यहाँ पर करेंगे और एक इसके साइड में करेंगे और दो सिलाई करने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको हम कट कर देंगे, कट करके निकाल देंगे। देखिए इस तरह से हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली और कपड़े को कट कर दिया। अब इसको हम ऐसे मोड़ लेंगे और एक बार ऐसे मोड़ लेंगे और यहाँ से हम इस पर कमर का मार्क करेंगे, कमर कटिंग करेंगे। तो देखिए ये है पॉइंट सेवन फाइव, यहाँ से हम इसको ऐसे मार्क लगाएंगे और फिर इधर से मार्क लगाएंगे और फिर पॉइंट सेवन फाइव यहाँ से बीच में से लगाएंगे और इसको गोलाई करके हम इसकी कटिंग कर देंगे। कटिंग के बाद अब एक साइड है, यहाँ पर हम ऐसे मार्क लगा लेते हैं और मार्क लगाने के बाद इसको हम ऐसे खोलेंगे तो देखिए ये कमर कट हो गई। अब हमने जो ये मार्क लगाया है यहाँ पर हम इसकी साइड में से सिलाई लगाना शुरू करेंगे और इस कमर पर ऐसे सिलाई लगाते हुए फिर नीचे की साइड लेकर आएंगे। सिलाई करने के बाद अब देखिए बीच में से हम इसको ऐसे कट कर देंगे और कट करने के बाद हम यहाँ से इसको ऐसे मेज़र करेंगे तो देखिए ये हमारा यहाँ पर सवा तीन इंच आ रहा है। तो हम थोड़ी सी एक्स्ट्रा नेट कट करेंगे, यानी कि हम साढ़े तीन इंच नेट की पट्टी कट करेंगे। अब देखिए पहले तो हमें क्या करना है, हम इसको ऐसे करेंगे और यहाँ पर सेंटर पर एक मार्क लगाएंगे इस तरह से। और लगाने के बाद हमें नेट की पट्टी कट करनी है तो यहाँ पर देखिए मैंने एक ये सीक्वेंस वाली लेस, सीक्वेंस वाली नेट ली है और एक मैंने यहाँ पर ये मैरून कलर की नेट ली है। और यहाँ पर देखिए मैंने साढ़े तीन इंच की पट्टी कट कर ली है, ये वाली भी और ये वाली भी। अब हम क्या करेंगे, इसके हाफ में काम करेंगे। पहले हम ये वाली पट्टी लेंगे और इसको लेने के बाद हम यहाँ पर ऐसे प्लेट्स बनाएँगे इस तरह से। और प्लेट्स बनाते हुए जाना है और यहाँ पर सिलाई करते हुए जाना है और हम इसको इतना सिलेंगे, इसकी लंबाई इतनी रखेंगे यहाँ से यहाँ तक, इसके हाफ तक, जिससे कि ये हाफ तक ऐसे आ जाए। तो ऐसे हम इसमें प्लेट्स लगाएँगे और ऐसे ही हम इसमें प्लेट्स लगाएँगे। तो चलिए फिर दोनों में प्लेट्स लगाकर इसको तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए हमने इसमें इस तरह से प्लेट्स बनाई है। अब इसको हम यहाँ से रखेंगे इस तरह से और इसकी कमर पर सिलाई लगाते हुए जाएँगे और जो हाफ में हमने ये मार्क लगाया हुआ है यहाँ तक हम इसको स्टिच करेंगे। इसके बाद फिर हम ये वाली नेट की जो हमने प्लेट्स बनाई है इस वाली को यहाँ से रखेंगे, इसको थोड़ा सा इसके ऊपर से रखेंगे हम यहाँ से, देखिए इस तरह से, और फिर इसको इधर की साइड यहाँ तक सिल लेंगे। तो इतना काम कर लेते हैं। इस तरह से देखिए हमने इसको अटैच कर लिया। अब हमें ये जो दो साइडें हैं इनको टिश्यू रिबन से लॉक करना है। तो ऐसे हम टिश्यू रिबन लेंगे और इसको यहाँ पर देखिए आधा नीचे आधा ऊपर रखेंगे और यहाँ से इसको ऐसे लॉक करेंगे, इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। और इसको सिलाई करने के बाद दोनों साइड सिलने के बाद हम एक देखिए नेट की पट्टी कट करेंगे। यहाँ पर मैंने तीन इंच चौड़ी पट्टी कट की है और इसको यहाँ पर डबल मोड़ कर इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। इस पट्टी को अब हम यहाँ से देखिए उल्टी साइड से लगाना शुरू करेंगे। ऐसे बेस को उल्टा करेंगे और यहाँ पर इसको डबल करके यहाँ से इसको मोड़ करके और यहाँ से रखना शुरू करेंगे और धीरे धीरे इसको घुमाते जाएँगे और इस पर सिलाई करते जाएँगे। और फिर लास्ट में आकर भी थोड़ा सा ऐसे मोड़ लेंगे जैसे हमने शुरू में यहाँ पर मोड़ा है, तो इस तरह से यहाँ तक इसको सिल लेंगे। अब इसको यहाँ से ऐसे सीधी साइड लेकर आएँगे ऊपर की तरफ और यहाँ हमें इसके अंदर डोरी लगानी है। तो देखिए इसको किस तरह से करेंगे, यहाँ पर ऐसे मोड़ लेंगे ऊपर की साइड। देखिए इसको इस तरह से पहले थोड़ा सा मोड़ेंगे, हाफ मोड़ेंगे यानी कि, और फिर इसके अंदर हम डोरी लगा देंगे और डोरी लगाने के बाद इसको फिर से एक बार ऐसे मोड़ देंगे और इस पर हम सिलाई करेंगे और सिलाई हमें डोरी को बचाते हुए करनी है। डोरी अंदर की साइड ऐसे करते जाएँगे और इसको यहाँ से ऐसे मोड़ते जाएँगे और पूरी कमर पर इसी तरह से सिलाई लगाकर हम इस नेफे को तैयार कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, नेफा लगाने के बाद ये डोरी आराम से खींच रही है, तो ये हमारा बेस बन करके रेडी हो गया है। देखिए ये बहुत ही हैवी बेस बना है और यहाँ पर मैंने इसकी चोली नहीं बनाई है। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसकी चोली बनाना सिखाऊँगी और इसकी पगड़ी बनाना सिखाऊँगी और इस ड्रेस को हम और भी हैवी कैसे बना सकते हैं वो बनाना सिखाऊँगी। तो इसलिए आप नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर देखिए।
और अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए राधे राधे।